आखिर कब बसी थी Ayodhya? अथर्ववेद में Ayodhya का पहला जिक्र, मगर असल में उम्र कितनी कोई नहीं जानता। राम नाम की गूंज आज Ayodhya से निकलकर पूरे देश में फैली है। लेकिन राम से पहले Ayodhya कैसी थी? किसने बसाया था Ayodhya को? क्यों ये स्थान इतिहास में इतना महत्वपूर्ण था? Ayodhya, राम और RamMandir का इतिहास खंगालती खास सीरीज राम जन्मभूमि का इतिहास के पहले एपिसोड में जानिए इतिहास में Ayodhya का जिक्र कहां कहां मिलता है, राम का जिक्र वाल्मीकि Ramayana के अलावा कहीं और मिलता है या नहीं, क्या थी राम के अवतार की कहानी। वेदों में है सरयू का आह्वान। सरस्वती, सरयू, सिंधुरूर में भी महोमही रक्षायंतु वक्षणी देवी राय मात्रा सूदयित्वो घृतवतपयो मधुमन्नो अर्चत। ऋग्वेद के मंत्र दस सौ तीन नौ नौ में सरयू का आह्वान सरस्वती और सिंधु के साथ किया गया है। मंत्र बताता है कि वैदिक काल में सिंधु और सरस्वती की तरह सरयू भी एक प्रमुख नदी थी। सरयू के किनारे ही Ayodhya बसी है। अथर्ववेद में Ayodhya का जिक्र। अष्टचक्रा नवद्वारा देवानां पुर्योध्या तस्यां हिरण्ययः कोश स्वर्गो ज्योतिषावृतः। ये अथर्ववेद के दसवें मंडल के दूसरे सूक्त में मंत्र है। इसका मतलब है आठ चक्राकार महल और नौ द्वारों वाली Ayodhya देवों की पुरी है। उसमें प्रकाश वाला कोश है जो आनंद और प्रकाश से भरा है। इस मंत्र से ये पता चलता है कि अथर्ववेद के काल में भी Ayodhya न सिर्फ बसी हुई थी बल्कि काफी संपन्न थी। वेदों के बाद Ayodhya शब्द का जिक्र सदा शिव संहिता, वशिष्ठ संहिता और शुक संहिता में भी है, जहां इसे साकेत लोक और रामलोक भी कहा जा रहा है। सारे वेदों, उपनिषद उपनिषदों और संहिताओं को खंगालें तो Ayodhya के बारह नाम मिलते हैं। वेद उपनिषद में Ayodhya के बारह पर्यायवाची नाम हैं। Ayodhya, आनंदिनी, सत्या, सत, साकेत, कोशला, विमला, अपराजिता, ब्रह्मपुरी, प्रमोदवन, सांतानिकलोका और दिव्यलोका। वाल्मीकि Ramayana के बालकांड के पंचम सर्ग में तेईस श्लोकों में Ayodhya का भूगोल समझाया गया है। इसके मुताबिक Ayodhya बारह योजन लंबी और तीन योजन चौड़ी थी। सरयू नदी के तट पर संतुष्ट जनों से पूर्ण धन धान्य से भरा पूरा उत्तरोत्तर उन्नति को प्राप्त कोसल नामक एक बड़ा देश था। इस हिसाब से देखें तो Ayodhya करीब पाँच हज़ार दो सौ वर्ग किलोमीटर में फैली हुई थी। आज का Ayodhya शहर एक सौ बीस वर्ग किलोमीटर में ही बसा है, यानी उस काल में Ayodhya आज की Ayodhya से करीब चवालीस गुना बड़ी थी। इतिहासकार कहते हैं Ayodhya तीन हजार साल पुरानी। वैदिक जानकार कहते हैं ये गणना गलत। वेद, पुराण, उपनिषद और वाल्मीकि Ramayana में Ayodhya का जिक्र तो है, लेकिन इन ग्रंथों के आधार पर Ayodhya की उम्र कैलकुलेट करना असंभव ही लगता है।
इतिहासकार ए एल बाशम के मुताबिक सरयू का जिक्र करने वाले ऋग्वेद का संकलन करीब तीन हज़ार पाँच सौ साल पहले हुआ था, जबकि Ayodhya का जिक्र जिस अथर्ववेद में मिलता है उसका संकलन तीन हज़ार साल पहले पूरा हुआ होगा। इसी वजह से कुछ इतिहासकार ये तर्क देते हैं कि Ayodhya की उम्र अथर्ववेद के बराबर ही होगी। याकोबी मैकडोनाल्ड से लेकर मोनियर विलियम्स जैसे इतिहासकार भी मानते हैं कि राम का जन्म आज से दो हज़ार पाँच सौ से तीन हज़ार साल पहले हुआ था। हालांकि वेदों और पुराणों के हिसाब से गणना करने वाले इससे सहमत नहीं हैं। ऐसा माना जाता है कि वेदों का अस्तित्व उनके संकलन से बहुत पहले से है और ये श्रुति परंपरा में चल रहे थे, यानी इन्हें लिखने के बजाय बोलकर अगली पीढ़ी को सिखाया जाता था। अथर्ववेद के संकलन से बहुत पहले से ही Ayodhya का जिक्र श्रुति परंपरा में था और इस हिसाब से उसका अस्तित्व भी इससे काफी पहले से था। अब देखिए, इतिहास के दस्तावेजों में Ayodhya का जिक्र कहां कहां मिलता है। पहली बार अलेक्जेंडर कनिंघम ने अठारह सौ बासठ में Ayodhya का आर्कियोलॉजिकल सर्वे किया था। ये सर्वेक्षण बौद्ध स्मारकों का पता लगाने के लिए किया गया था। ये Ayodhya को लेकर इतिहास का पहला दस्तावेज माना जाता है। इस सर्वे के दौरान कनिंघम को घनन और विशाख लेख वाले सिक्के मिले थे। बौद्ध साहित्य के मुताबिक भगवान बुद्ध के काल में Ayodhya को विशाखा कहा जाता था। ये सिक्के इतना तो बताते हैं कि भगवान बुद्ध के समय में Ayodhya एक संपन्न शहर था, लेकिन इससे पहले के इतिहास का कोई जिक्र नहीं मिलता है। सबसे बड़े ट्रेड रूट्स के बीच में बसी थी Ayodhya. ब्रिटिश इतिहासकार जॉन की अपनी किताब में दो रास्तों का जिक्र करते हैं, उत्तर पथ और दक्षिण पथ। उत्तर पथ गांधार से शुरू होकर मथुरा से होते हुए आज के बांग्लादेश में ताम्रलिप्ति तक फैला हुआ था। वहीं दक्षिण पथ श्रावस्ती से शुरू होकर चित्रकूट से होते हुए प्रतिष्ठान तक जाता था। ये दोनों रूट माइग्रेशन और ट्रेड के सबसे बड़े रास्ते थे। ये दोनों रास्ते एक दूसरे को जहां पर काटते हैं वहीं Ayodhya बसी थी। Ayodhya की समृद्धि का बखान कई जगह उन्नीस सौ बत्तीस में पब्लिश्ड Ayodhya ए हिस्ट्री में लाला सीताराम ने Ayodhya का इतिहास ट्रेस किया। उनके अनुसार छठी शताब्दी ईसा पूर्व में Ayodhya कौशल जनपद की राजधानी थी। बुद्ध एवं महावीर के काल में यह एक समृद्ध नगरी थी। मुख्य कौशल में तीन बड़े नगर थे, Ayodhya, साकेत और श्रावस्ती या सावत्थी। कुछ जगहों पर Ayodhya को साकेत भी कहा गया है। पाली भाषा के प्रोफेसर रीज डेविड्स मानते हैं कि बौद्ध काल में Ayodhya और साकेत दो अलग अलग शहर थे। हो सकता है कि ये दोनों जुड़वा सिटीज हों, जैसे आज के अहमदाबाद और गांधीनगर।
राम के जन्म और उनके अवतार पर भी इतिहास तो मौन है। देखिए पौराणिक मान्यताओं में क्या है राम की कहानी। स्कंद पुराण में राम अवतार की कहानी है। शिव से अजेय होने का वरदान प्राप्त करने के बाद रावण ने देवताओं को सताना शुरू कर दिया। सभी देवता नंदी के पास मदद के लिए पहुंचे। नंदी पहले ही रावण को श्राप दे चुका था कि जब कोई तपस्वी और उसका वानर सेनापति लंका आएगा तो रावण का वध होना तय है। देवताओं ने ये बात विष्णु को बताई। उनके कहने पर देवताओं ने वानर अवतार लिया। HinduDharma और पौराणिक ग्रंथों के अनुसार हनुमान जी को देवाधिदेव भगवान शिव शंकर का ग्यारहवां अवतार माना गया है और विष्णु ने खुद राम अवतार लिया। Ayodhya सूर्यवंशी राजाओं की राजधानी थी। ये भारतीय इतिहास का सबसे लंबा राजवंश माना जाता है। वंशावली में इस कुल के एक सौ तेईस राजाओं का जिक्र मिलता है। इनमें से तिरानवे ने महाभारत से पहले और तीस ने महाभारत के बाद राज किया। पुराणों के मुताबिक Ayodhya के पहले ग्यारह सूर्यवंशी राजा थे। दशरथ तिरसठवें और राम चौसठवें राजा हुए। वेदों में सिर्फ इस कुल के इक्कीसवें राजा मानधाता का जिक्र मिलता है। रामराज के बाद की Ayodhya और मंदिर का तोड़ा जाना। चौदह सालों का वनवास पूरा राम Ayodhya लौटे और फिर वहां रामराज्य आ गया। लेकिन Ayodhya में ये रामराज्य हमेशा नहीं रहा। इतिहास बताता है कि Ayodhya में राज और राजा बदलते रहे और इसके साथ ही यहाँ के मंदिरों का हाल भी सुधरता और बिगड़ता रहा। रामराज के बाद Ayodhya का हाल कैसे बिगड़ा और क्या रहा? आखिर राम मंदिर को तोड़कर मस्जिद किसने और कब बनाई? इन सभी सवालों के जवाब राम जन्मभूमि का इतिहास सीरीज के अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना न भूलें।